ये महिलाओं की हुंकार है, ये योगी सरकार से जनता की पुकार है। यूपी की बेटियों का सड़कों पर गुस्सा, पुलिस वालों से झड़प। तस्वीरें उत्तर प्रदेश के Agra शहर की हैं, जहां एक 10वीं की छात्रा को दिन दहाड़े जला दिया गया। आज उस लड़की की मां सड़कों पर उतरी है जिसके कान में आज भी उसकी बेटी के आखिरी शब्द गूंज रहे हैं।
एक लड़का आया मेरे पास बाइक लेके कि चाची आपकी बेटियों को किसी ने पेट्रोल डाल दिया है पीछे से और उस पर लाइटर लगा के आग लगा दी है। मैंने उसे बुझाने की कोशिश की है पर बुझ नहीं पाई है। मैंने बस रोकी है, बस रोक के सिलेंडर निकाला है और आग बुझा दी है। आप चलो जल्दी से लाली के पास। और मैं लाली के पास पहुंची, मैंने पछाड़ खाई। मैंने बेटी कौन है? मम्मी मुझे नहीं पता कौन है।
आखिर कौन थे वो दरिंदे? सिर पर हेलमेट और लाल रंग की बाइक पर सवार वो जल्लाद 6 दिन बाद भी पुलिस की पकड़ से बाहर हैं, जिन्होंने एक 10वीं की छात्रा को पेट्रोल डालकर जला दिया। ऐसे में थक हार कर न्याय के लिए आज Agra की जनता सड़कों पर उतरी है।
बाहर के नहीं, सब यहाँ से इंसानों को जला रहे हैं, जिंदा इंसानों को जला रहे हैं। ये तो वो जांच कर रही है पुलिस। जांच कितने दिन हो गए?
मोहब्बत की नगरी में आज बेटियां खुद को असुरक्षित महसूस कर रही हैं। बेटियां घर से बाहर निकलने में डर रही हैं। पूरे इलाके में इस घटना को लेकर तनाव है।
जातिवाद फैलाना चाहते हैं, जातिवाद।
लॉ एंड ऑर्डर के तमाम दावे प्रदेश के चौराहों में कुछ इस तरह जलाकर फूंक दिए जाते हैं। बड़े बड़े अपराधियों का एनकाउंटर करने वाली पुलिस की पोल खुल जाती है जब अपराधी बेखौफ इस तरह की घटनाओं को अंजाम देते हैं। बात देश के सबसे बड़े प्रदेश की है, ऐसे में मामले में राजनीति होना भी लाजमी है। नेताओं के आने का सिलसिला जारी है। कोई सरकार को कोस रहा है तो कोई ढांढस बंधा रहा है, लेकिन परिवार न्याय की गुहार लगा रहा है।
किसी व्यक्ति को बचाने की कोशिश, कोई व्यक्ति बचा नहीं रहा, कोई प्रशासन पर आर्थिक रूप से कोई डाइवर्ट नहीं कर रहा, इसलिए हम किसी को बचाएंगे क्यों? उसकी जो असलियत है, उसको असलियत को खोजने के लिए हमें टाइम चाहिए और एक दो दिन में हम असलियत तक पहुंच जाएंगे।
आखिर न्याय में इतनी देरी क्यों? बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का नारा क्या सिर्फ कागजों तक सीमित है? आखिर कौन लेगा इन बेटियों को बचाने की जिम्मेदारी? कब प्रदेश में बेटियां बेखौफ घूमेंगी? यही सवाल हैं जो Agra की सड़कों पर गुस्सा बनकर निकल रहे हैं।
आज 6 दिन हो चुके हैं, हत्यारों का कोई भी सुराग हाथ नहीं लगा है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath अलग अलग सूबों में जाकर चुनाव प्रचार करते हैं, दलितों को उनकी शक्ति का शक्ति के बारे में बताते हैं और बताते हैं कि हनुमान जी इन्हीं बीच दलित थे, लेकिन उनके खुद के अपने प्रदेश में एक दलित लड़की जो 10वीं की छात्रा थी उसको जिंदा जला दिया गया और 6 दिन हो चुके हैं, अपराधी अभी भी पकड़ से दूर हैं। कैमरामैन मदन के साथ अरविंद ओझा, ललऊ गांव, Agra.